Manipur में बड़े एक्शन की तैयारी, airlift कर भेजे गए असम राइफल के 200 जवान। Meitei Lipun प्रमुख पर हमला, कोई हताहत नहीं। Kuki समुदाय का आरोप, सुरक्षा बल उन्हें परेशान कर रहे हैं। और Manipur chit fund मामले में Rajasthan से ED के दो अधिकारी गिरफ्तार। नमस्कार दोस्तों, BOLE INDIA के एक और नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं Manzar Alam. BOLE INDIA आज Manipur के अलावा Rajasthan से भी बोलेगा, क्योंकि Rajasthan से जो खबर आई है उसका संबंध Manipur से ही है और बहुत महत्वपूर्ण है। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं उसी खबर से। देश भर में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट विभाग यानी ED के अधिकारी जिस तरह से मंत्रियों, नेताओं, अफसरों और कारोबारियों के यहां रेड कर रहे हैं, जिसकी खबरें आप पर आप हर दिन पढ़ते हैं, उसी ED विभाग को उस समय एक बड़ा झटका लगा जब उसके दो अधिकारी को Rajasthan के अलवर में Rajasthan के एंटी करप्शन ब्यूरो ने रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मामले का कनेक्शन सीधे सीधे Manipur से है। Manipur में एक chit fund कंपनी के केस में सेटलमेंट करने और अन्य सुविधा देने के नाम पर ED का एक अधिकारी पीड़ित से 17 लाख रुपए मांग रहा था, लेकिन उसे 15 लाख रुपए लेते हुए धर लिया गया। उसके लिए काम करने वाले उसके सहयोगी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। दरअसल Manipur में पिछले दिनों कुछ लोगों के खिलाफ chit fund कंपनी चलाने और ठगी का केस दर्ज हुआ था। उसी केस में पीड़ित से ED अधिकारी रुपए मांग रहे थे। पीड़ित ने Rajasthan के एंटी करप्शन ब्यूरो के अधिकारियों को बताया कि chit fund कंपनी के केस में उनकी संपत्ति अटैच नहीं करने और केस को रफा दफा करने के एवज में ED अधिकारी नवल किशोर मीणा और उसके सहायक कर्मचारी बाबूलाल मीणा उससे 17 लाख रुपए मांग रहे हैं। Rajasthan के एंटी करप्शन ब्यूरो ने शिकायतकर्ता के शिकायत पर कार्रवाई करते हुए कथित तौर पर 15 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए ED के दोनों अधिकारियों को गिरफ्तार कर लिया। Rajasthan में ED के अधिकारी को गिरफ्तार किए जाने के बाद छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इलेक्शन कमीशन से ED के अधिकारियों की गाड़ियों की जांच करवाने की मांग की है। पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा है कि निर्वाचन आयोग से अनुरोध है कि जितने भी स्पेशल प्लेन छत्तीसगढ़ में उतर रहे हैं सबकी जांच की जाए। आखिर बक्सों में भरकर क्या आ रहा है। छापों के नाम पर आ रही ED और सीआरपीएफ के वाहनों के भी की भी जांच की जाए। प्रदेश के लोगों का आशंका है कि चुनाव हारता देकर भाजपा भर भर कर रुपए ला रही है। हम Manipur की बाकी खबरों पर आएंगे, लेकिन उससे पहले आप ये सुन लीजिए कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री क्या कह रहे हैं, जिससे आपको भी अंदाजा हो जाएगा कि देश में ED का उपयोग हो रहा है या दुरुपयोग।
जा रहे हैं उसकी चेकिंग होती है, लेकिन सीआरपीएफ के जो प्लेन में भर के बक्से भर भर के बड़े बड़े बक्से भर के आए हैं, उसकी चेकिंग नहीं हो रही है। ईडी आए जांच करे, लेकिन निर्वाचन आयोग से मैं कहना चाहूंगा कि इनके वाहनों के भी चेकिंग होना चाहिए अनिवार्य रूप से, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हार मान चुकी है और ये आखिरी दांव है कि बक्सों में पैसे भर भर के लाए जा रहे हैं और उसका उपयोग मतदाताओं को प्रभावित करने के किया जाएगा। इसलिए सभी वाहनों की चेकिंग, खासकर ईडी और सीआरपीएफ के वाहनों की चेकिंग होना चाहिए।
अब बात करते हैं Manipur की, जहां छह महीने के बाद भी हालातों में सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। Moreh में एसडीपीओ चिंगथम आनंद कुमार की हत्या के बाद Manipur में सुरक्षा बल एक्शन में आ गए हैं। खबर है कि Assam Rifles के 200 जवानों को airlift करके Moreh पहुंचाया गया है। सुरक्षा बलों द्वारा म्यांमार से आए उग्रवादियों के खिलाफ भी अभियान चलाया जा रहा है। मंगलवार को ही सुरक्षा बलों ने कम से कम 32 म्यांमारी नागरिकों को Moreh में हिरासत में लिया था। उनमें से 10 को फॉरेनर्स डिटेंशन सेंटर में भेज दिया गया है। Manipur के सीमावर्ती शहर Moreh में कुकी समुदाय ने सुरक्षा बलों पर उत्पीड़न का आरोप भी लगाया है, जबकि सुरक्षा बलों का कहना है कि वे केवल म्यांमार से अवैध अप्रवासियों का पता लगाने के लिए तलाशी अभियान चला रहे हैं। कुकी जो मार समुदाय से आने वाले सभी 10 आदिवासी विधायकों ने राज्य के पुलिस कर्मियों पर आदिवासी महिलाओं से छेड़छाड़ और नागरिकों पर हमला करने का आरोप भी लगाया है। Manipur में 10 आदिवासी विधायकों का यह आरोप Moreh उप विभागीय पुलिस अधिकारी चिंगथम आनंद की हत्या के दोषियों को गिरफ्तार करने के लिए राज्य पुलिस द्वारा शुरू किए गए अभियान के बाद आया है। ताज़ा तरीन घटना में आज Meitei Lipun प्रमुख पर हमला होने की खबर है। इम्फाल से मिल रही खबरों के अनुसार शिजा अस्पताल की ओर से एक कार में आ रहे कुछ हथियारबंद अज्ञात व्यक्तियों ने शिजा अस्पताल के पास सड़क के किनारे पार्किंग करते समय शुक्रवार की सुबह Meitei Lipun के अध्यक्ष मायोंगबाम प्रमोद सिंह पर हमला किया गया। गोलियां उनके बोलेरो में के पिछले हिस्से में लगी है और कोई घायल नहीं हुआ है। दोस्तों, ये थे Manipur की ताज़ा अपडेट जिसे मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए और लाल बटन ज़रूर दबाइएगा। हमारा ये चैनल Facebook और यूट्यूब दोनों जगहों पर उपलब्ध है। आप अपने सुविधा अनुसार और पसंद के अनुसार कहीं भी इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं।
अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप ज्वाइन बटन दबाकर चैनल का मेंबरशिप भी ले सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे और आपको बताएंगे कि इंडिया क्या बोल रहा है। तब तक के लिए नमस्कार।